दोस्तों, क्या आपको पता है टाटा की नेक्सॉन December 2021 में सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवी बन गई है। चाहे आप किसी भी एसयूवी की लिस्ट में ले लें उसको, वो नंबर वन पोजीशन पर है। और इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं top 25 best selling cars के बारे में जो December के महीने में सबसे ज़्यादा बिकी हैं। शुरुआत कर लेते हैं इस वीडियो की ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर आने वाली होंडा की अमेज के साथ। होंडा अमेज के December के महीने में तीन हज़ार छह सौ उनसठ यूनिट्स बिके हैं। होंडा अमेज एक सेडान है। ये पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, मैनुअल और सीवीटी ट्रांसमिशन में। 18.3 टू 24.7 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस छः लाख चौंतीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और ग्यारह लाख सत्रह हज़ार रुपये तक जाती है। ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर आई है टाटा की टियागो। टाटा टियागो टाटा की तरफ से आने वाली हैचबैक है जिसके तीन हज़ार छः सौ पिछहत्तर यूनिट्स बिके हैं। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है। इसी महीने यानी जनवरी के अंदर ही इसका सीएनजी वेरिएंट भी लॉन्च कर दिया जाएगा। फिलहाल ये केवल पेट्रोल में आती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में 19.8 टू 23.84 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख रुपए से शुरू होती है और सात लाख सात हज़ार रुपये तक जाती है। और जो इसका सीएनजी वेरिएंट आएगा वो साठ से सत्तर हज़ार रुपये तक महंगा हो सकता है इसके अदर वेरिएंट से। ट्वेंटी थर्ड पोजीशन पर आई है होंडा की सिटी। होंडा सिटी के 3743 यूनिट्स बिके हैं December के महीने में पूरे भारत के अंदर। ये पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, मैनुअल और सीवीटी ट्रांसमिशन में। 17.8 टू 24.1 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस ग्यारह लाख उन्नीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और पंद्रह लाख चौदह हज़ार रुपये तक जाती है। 22 पोजीशन पर आई है महिंद्रा की XUV seven double O. अभी तक ये ट्वेंटी फिफ्थ पर ही आ रही थी, लेकिन अब ये ऊपर आ गई है 22 पोजीशन पर। 3980 यूनिट्स बिके हैं December के महीने में पूरे भारत के अंदर। ये पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। लगभग 8 से 9 महीने का वेटिंग पीरियड चल रहा है। अभी तक 12 महीने का चल रहा था, लेकिन हाल ही में इसका वेटिंग पीरियड थोड़ा सा कम हुआ है। एक्स शोरूम प्राइस बारह लाख उनचास हज़ार रुपये से शुरू होती है और बाईस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये तक जाती है। 21 पोजीशन पर आई है टोयोटा इनोवा क्रिस्टा। इसके तीन हज़ार नौ सौ नवासी यूनिट्स बिके हैं December में। पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन में। 10.12 टू 15.6 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस सत्रह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये से शुरू होती है और पच्चीस लाख इकतीस हज़ार रुपये तक जाती है। 20 पोजीशन पर आई है Kia Seltos. Kia Seltos normally top 15 में अपनी जगह बनाने में कामयाब होती है, लेकिन December के महीने में ये 20 पोजीशन पर आ गई है। 4012 यूनिट्स बिकी हैं। नॉर्मली इसकी 7 से 8000 यूनिट्स तो बिक ही जाती हैं। ये गाड़ी पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है, manual, IMT, automatic torque converter, CVT और डीसीटी ट्रांसमिशन में। 16.1 टू 20.86 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और इसकी एक्स शोरूम प्राइस नौ लाख पचानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और अट्ठारह लाख दस हज़ार रुपये तक जाती है। 19 पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी एक्सएल सिक्स।
इसके दिसंबर में पूरे भारत के अंदर 4090 यूनिट्स बिके हैं। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन में। 17.99 टू 19.01 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस नौ लाख चौरानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और ग्यारह लाख अठहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। एटीन्थ पोजीशन पर आई है Mahindra X U V three double O. इसके दिसंबर में पूरे भारत में 4260 यूनिट्स बिके हैं। इसका आंकड़ा भी 4500 से 4000 के आसपास ही रहता है हर महीने। काफ़ी डिसेंट सेल रहती है और टॉप 25 में जगह बनाने में कामयाब होती है। 5 आउट ऑफ 5 स्टार की रेटिंग इसको मिल रखी है, जैसे कि टाटा नेक्सॉन को मिली हुई है, टाटा पंच को मिली हुई है, X U V seven double O को मिली हुई है। X U V three double O petrol और डीजल दोनों में मिल जाती है। 17 टू 20 के एम पी एल का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। मैनुअल और ए एम टी दोनों ही ट्रांसमिशन के इसमें ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। सात लाख छियानवे हज़ार रुपये तक एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है और तेरह लाख छियालीस हज़ार रुपये तक जाती है। 17 पोजीशन पर आई है टाटा की अल्ट्रॉज। इसको भी 5 आउट ऑफ 5 स्टार की रेटिंग मिली है। ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में सेफ्टी रेटिंग होती है, यानी कि सबसे सेफेस्ट कारों में से एक है ये भी। 5009 यूनिट्स बिकी हैं इसकी दिसंबर 2021 में। पेट्रोल और डीजल दोनों में ही मिल जाती है। फिलहाल केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की टेस्टिंग चल रही है। जनवरी या फरवरी में उसकी अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। जल्द ही अल्ट्रॉज का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी आप देखेंगे। 19.05 टू 25.11 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख नवासी हज़ार रुपये से शुरू होती है और नौ लाख पैंसठ हज़ार रुपये तक जाती है। दोस्तों, इस वीडियो के बाद हम आपके लिए top selling SUV, top selling sedan, top selling hatchback का सेपरेट सेपरेट वीडियो लाएंगे ओके कार 24/7 यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। 16 पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी एस्प्रेसो। इसके दिसंबर में 5150 यूनिट्स बिके हैं। ये गाड़ी पेट्रोल और सीएनजी ऑप्शन में मिल जाती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 21.53 kmpl to 31.19 kilometre पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस तीन लाख अठहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होती है और पाँच लाख तैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। 15 पोजीशन पर आई है महिंद्रा की बोलेरो। महिंद्रा बोलेरो और बोलेरो नियो के कंबाइंड यूनिट दिसंबर में 5314 बिके हैं पूरे भारत के अंदर। दोनों ही केवल डीजल वेरिएंट में आती हैं, केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में। 16.7 kmpl to 17.29 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता है। बोलेरो की एक्स शोरूम प्राइस आठ लाख बहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख इकहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है और बोलेरो नियो की एक्स शोरूम प्राइस आठ लाख सतहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होकर के दस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये तक जाती है और जल्द ही इसमें एक 9 सीटर वेरिएंट भी लॉन्च किया जा सकता है महिंद्रा बोलेरो नियो में। 14 पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी सेलेरियो। अभी एक महीने पहले ही लॉन्च की गई है और टॉप 25 में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो गई है। सेलेरियो नेम पहले से ही काफ़ी ज़्यादा फेमस था मारुति सुजुकी की तरफ से। बीच में इसकी सेल्स कम होना शुरू हो गई थी, लेकिन जब से नई जनरेशन आई है तब से इसकी सेल्स वापस से पटरी पर लौट आई है। 5656 यूनिट्स बिकी हैं। इससे पहले भी लगभग 6000 के आसपास यूनिट बिक गई थी सेलेरियो की। काफ़ी डिसेंट सेल हो रही है। सेलेरियो केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 25.17 टू 26.23 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा फ्यूल इफिशियंट कार है।
एक्स शोरूम प्राइस चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और छः लाख चौरानवे हज़ार रुपये तक जाती है। थर्टीन पोजीशन पर आई है Hyundai की Grand i ten Nios. Hyundai Grand i ten Nios के छः हज़ार एक सौ इक्यावन यूनिट्स बिके हैं दिसंबर के महीने में पूरे भारत में। ग्रैंड आई टेन नियोस में आपको पेट्रोल, सीएनजी और डीजल का ऑप्शन मिल जाता है। मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में 18.9 टू 25 के एमपीएल का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। ग्रैंड आई टेन नियोस की एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख तीस हज़ार रुपये से शुरू होकर के आठ लाख इक्यावन हज़ार रुपये तक जाती है। और दिसंबर के महीने में ट्वेल्थ पोजीशन पर आ गई है Hyundai की क्रेटा, जो कि नॉर्मली पिछले छः सात महीनों से टॉप टेन में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो रही थी, जो कि अब खिसक करके ट्वेल्थ पोजीशन पर आ गई है सात हज़ार छः सौ नौ यूनिट्स के साथ। और Hyundai company भी सेल के मामले में दूसरी सबसे बड़ी कंपनी थी, जो कि खिसक करके तीसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। अगर आप कार ट्वेंटी फोर सेवन के रेगुलर वॉचर हैं तो आपको पता ही होगा। Hyundai Creta के सात हज़ार छः सौ नौ यूनिट्स बिके हैं दिसंबर में। पेट्रोल और डीजल में मिल जाती है, manual, CVT, automatic torque converter और डीसीटी ट्रांसमिशन में। 17 टू 21 के एमपीएल का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस दस लाख बाईस हज़ार रुपये से शुरू होती है और सत्रह लाख तिरानवे हज़ार रुपये तक जाती हैं। जितनी भी ये प्राइजेज हैं अभी तक की हैं जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि जनवरी 2021 में सभी ब्रांड्स अपनी प्राइसेस को अपडेट कर रहे हैं, यानी कि थोड़ी थोड़ी सभी ब्रांड्स अपनी प्राइसेस बढ़ाएंगे, चाहे वो एंट्री लेवल का ब्रांड हो या फिर लग्जरी ब्रांड। जनवरी में आप सभी ब्रांड की कीमतें बढ़ते हुए देखोगे। इलेवंथ पोजीशन पर आई है टाटा की पंच। लॉन्च होने के बाद से ही टॉप टेन में जगह बनाई, उसके बाद अब ये टॉप फिफ्टीन में अपनी जगह बनाने में कामयाब हुई है। इलेवंथ पोजीशन पर टाटा की पंच, जिसके दिसंबर में आठ हज़ार आठ यूनिट्स बिके हैं। टाटा पंच आपको केवल पेट्रोल वेरिएंट में ही मिलती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। दो हज़ार बाईस के मिड या अंत में हो सकता है इसका डीजल वेरिएंट या सीएनजी इसमें आपको देखने को मिल जाए, अभी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। 18.82 टू 18.97 के एमपीएल का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख उनचास हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख उनतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। टेंथ पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी ईको। इस गाड़ी की दिसंबर के महीने में नौ हज़ार एक सौ पैंसठ यूनिट्स बिकी हैं। इसमें आपको पेट्रोल के साथ साथ सीएनजी का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है। 16.112 टू 20.88 किलोमीटर पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस चार लाख अड़तीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और पाँच लाख अड़सठ हज़ार रुपये तक जाती है। नाइन्थ पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा, जिसकी नौ हज़ार पाँच सौ इकतीस यूनिट्स बिकी हैं। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। 17.03 टू 18.76 के एमपीएल का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है। साल 2022 में ही इसका जो नेक्स्ट जनरेशन है उसको भी लॉन्च किया जा सकता है। इसकी एक्स शोरूम प्राइस सात लाख इकसठ हज़ार रुपये से शुरू होती है और ग्यारह लाख बीस हज़ार रुपये तक जाती है।
एट पोजीशन पर आई है Hyundai की वेन्यू, जिसके December में 10,360 यूनिट्स बिके हैं। एक यूनिट बराबर एक गाड़ी, 10,360 Hyundai venue बिकी हैं December के महीने में। इसमें आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं, मैनुअल, आईएमटी और डीसीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। 17.52 टू 23.4 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस छः लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और ग्यारह लाख अट्ठासी हज़ार रुपये तक जाती है। Hyundai venue का मिड लाइफ वेरिएंट अपडेट देखने को मिल सकता है आपको साल 2022 में ही। सेवन पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी डिजायर। मारुति की तरफ से आने वाली सेडान के December में 10,633 यूनिट्स बिके हैं। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन का इसमें ऑप्शन मिल जाता है। 23.26 टू 24.12 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख तीन हज़ार रुपये तक जाती है। सिक्स पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी ऑल्टो। साल 2021 के अंदर इसको आपने देखा होगा ये टॉप टू या टॉप थ्री में ही ज़्यादातर आती है, लेकिन अभी फिलहाल खिसक करके ये सिक्स पोजीशन पर आ गई है। इसकी 11,170 यूनिट्स बिकी हैं। इसमें आपको पेट्रोल और सीएनजी का ऑप्शन मिल जाता है। केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है। 22.05 टू 31.59 किलोमीटर पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और इसकी एक्स शोरूम प्राइस तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये से शुरू होकर के चार लाख बयासी हज़ार रुपये तक जाती है। फिफ्थ पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी अर्टिगा, जिसकी 11,840 यूनिट्स बिकी हैं। पेट्रोल और सीएनजी दोनों में मिल जाती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। 17.99 टू 26.2 किलोमीटर पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस सात लाख छियानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और दस लाख उनहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। फोर्थ पोजीशन पर आई है टाटा की नेक्सॉन। लास्ट ईयर के लास्ट मंथ्स में ये गाड़ी टॉप 10 में जगह बनाने में कामयाब हो गई और जब से लेके अब तक ये लगातार टॉप 10 में बनी हुई है। December में इसके 12,899 यूनिट्स बिके हैं। पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 16 टू 22.4 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस सात लाख तीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और तेरह लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक जाती है। थर्ड highest Selling car है December महीने की मारुति सुजुकी बलेनो। चौदह हज़ार चार सौ अट्ठावन यूनिट्स बिकी हैं। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और सीवीटी ट्रांसमिशन में। 19.56 टू 21.96 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख सत्तानवे हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख तैंतीस हज़ार रुपये तक जाती है। सेकंड पोजीशन पर आई है मारुति सुजुकी स्विफ्ट। मारुति की तरफ से आने वाली इस कॉम्पैक्ट हैचबैक के 15,661 यूनिट्स बिके हैं December में पूरे भारत के अंदर। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 23.2 टू 23.76 kmpl का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और साल 2022 के अंत तक या 2023 में सुजुकी स्विफ्ट का स्पोर्ट वेरिएंट भी आ सकता है भारत के अंदर। ग्लोबली तो बेचा जा रहा है लेकिन भारत में अभी वो अवेलेबल नहीं है। हो सकता है 9 से 10 लाख रुपए उसकी एक्स शोरूम प्राइस हो, कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन इस साल के अंत तक लीक से बात निकल करके सामने आई थी।
एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख पिचासी हज़ार रुपये से शुरू होती है मारुति सुजुकी स्विफ्ट की और आठ लाख सड़सठ हज़ार रुपये तक जाती है। और इस महीने दिसंबर में नंबर वन पोजीशन पर है मारुति सुजुकी वैगनार। उन्नीस हज़ार सात सौ उनतीस यूनिट्स बिकी हैं मारुति सुजुकी वैगनार की। ये पेट्रोल और सीएनजी में मिल जाती है, मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में। 20.52 टू 32.52 किलोमीटर पर केजी का इसमें माइलेज क्लेम किया जाता है और एक्स शोरूम प्राइस चार लाख तिरानवे हज़ार रुपये से शुरू होती है और छः लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। कई सारे ब्रांड ने अपनी जो प्राइजेस हैं उनको इंक्रीज करने का फैसला किया है। जनवरी से कुछ ब्रांड्स अपने प्राइसेस बढ़ाने वाले हैं। कौन से वो ब्रांड है, लास्ट संडे का न्यूज़ एपिसोड में हमने उसकी आपको जानकारी दे दी है, वहां से जाकर के आप उन ब्रांड्स के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। जल्द ही हम आपके लिए top twenty five best selling car, hatchback, sedan और एसयूवी का वीडियो भी लेकर के आएंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे आपको कारों से जुड़ी अपडेट्स मिलती रहें। Thank you for watching.